हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप सब सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे। ई इनवॉइसिंग के प्रोविजन GST में जो है 1 अक्टूबर 2020 से जो है इफेक्ट में आ चुके हैं। इसके रिगार्डिंग वन टाइम रिलैक्सेशन जो है गवर्नमेंट ने इफेक्ट में लाए हैं regarding to e invoicing provision for the month of October 2020। जो वन टाइम रिलैक्सेशन है इसके रूल्स में वो सिर्फ अक्टूबर मंथ के लिए प्रोवाइड करी गई है। इसमें इसके रिगार्डिंग Press Release इशू करी है सीबीआईसी ने तो 30 सितंबर 2020 को। तो आइए देखते हैं इस Press Release में क्या कहा गया है। इसमें स्टार्टिंग में बताया है कि government in December 2019 prescribed GST taxpayer having aggregate turn, annual turnover more than 100 crore in the preceding financial year will require to issue e-invoice. Starting में दिसंबर 2019 में आ, सोचा गया था कि जिसकी टर्नओवर एग्रीगेट टर्नओवर जो है 100 करोड़ से एक्सीड करेगी उसके लिए मैंडेटरी करेंगे इनवॉइसिंग। बट फर्दर बाद में इस लिमिट को एक्सटेंड करके जो है बढ़ा दिया गया और 100 करोड़ की लिमिट को जो है 500 करोड़ कर दिया गया था और इसको जो है फर्दर 1 अक्टूबर 2020 से इफेक्ट में लाने की प्लानिंग थी। लेकिन ड्यू टू कोविड 19 जो है इसमें जो है यहाँ पे इस मेंशन किया है keeping in the view of the hardship faced by the taxpayer due to COVID-19 lockdown uh, in July 2020, it is further prescri- prescribed that the taxpayer having turnover of 500 cro- uh, crores and uh, and above only would require to issue e-invoice. इसके बाद इसमें कुछ रिलैक्सेशन प्रोवाइड करी गई। It has been report, uh, reported that even after more than 9 months of the first notification in this regard, some of the taxpayer having aggregate turnover more than 500 crore and above still not accordingly as a uh, uh, are still not accordingly as a last change uh, in the initial phase of the implementation of e-invoice. It has been decided that the invoice issued by such taxpayer during October, ये जो रिलैक्सेशन है only for the month of October है, without following the manner prescribed under rule 48(4). इसके रिगार्डिंग ई इनवॉइसिंग के रिगार्डिंग जो रूल्स में स्पेसिफाइड है प्रोसीजर अंडर रूल 48 सब रूल 4 लेकिन का जो कंप्लायंस करना है रूल 48(4 का for the month of October के लिए जो है हमें रिलैक्सेशन दी है और पेनल्टी अंडर सेक्शन 122 जो है नहीं लगेगी इन केस अगर अक्टूबर मंथ में 48(4 का कंप्लायंस नहीं होता। बट इसके लिए जो है क्या करना होगा, इसके लिए IRN invoice reference number for the invoice obtained from the I IRP invoice reference portal within 30 days from the date of invoice. 30 दिन के अंदर जो है from the date of invoice जो है IRP invoice reference portal के थ्रू जो है हमें जनरेट करना होगा IRN invoice reference number generate करना होगा थ्रू द पोर्टल।
तो जैसे कि हमें इसमें एक अक्टूबर मंथ में जितने भी इनवॉइस जनरेट होंगे उसके लिए हमें टाइम प्रोवाइड किया गया है, लेकिन एक नवंबर ऑनवर्ड जो है ये रिलैक्सेशन हमें प्रोवाइड नहीं होगी, ये सिर्फ एक मंथ के लिए। इसको एग्जाम्पल के तौर से भी बताया गया है कि अगर तीन अक्टूबर 2020 को इनवॉइस जनरेट होता है तो उसको कब तक कर सकते हैं, तीस दिन के अंदर अंदर, तो ऑन और बिफोर सेकेंड नवंबर 2020 तक जो है उसको पोर्टल के थ्रू जो है इसका I R N invoice reference number generate कर सकते हैं और कोई भी पेनल्टी अंडर सेक्शन 122 जो है उसमें नहीं लगेगी, shall also stand waived. Penalty जो है अंडर सेक्शन 122 जो कि नॉन कंप्लायंस पे लगती है अंडर रूल 48(4 के, वो इफेक्ट में नहीं आएगी for the month of October only. लेकिन ये बाद में अगर हम एक नवंबर 2020 के बात करें तो वहां पे हमारा जो है नॉर्मल नॉर्मल रूल जो 48(4 है इफेक्ट में आ जाएगा और अगर उसकी वायलेशन होती है तो पेनल्टी अंडर सेक्शन 122 जो है लगेगी। तो ये Press Release के थ्रू जो है एक मंथ की रिलैक्सेशन प्रोवाइड की गई है अंडर E-Invoicing प्रोविजन। तो होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही होगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल then bye bye, जय हिंद, जय भारत।
होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe करें। Notification बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही नया अपडेट डालें आपको वो इमीडिएटली मिल जाए। Thanks for watching.